नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्वदेशी कोवैक्सीन प्राइवेट अस्पतालों को 1200 और राज्य सरकार को 600 में मिलेगी। भारत बायोटेक और आईसीएमआर की ओर से विकसित किए गए पहले स्वदेशी वैक्सीन कोवैक्सीन की एक डोज प्राइवेट अस्पतालों को बारह सौ रुपये और राज्य सरकारों को छह सौ रुपये में मिलेगी, जबकि कंपनी केंद्र सरकार को वैक्सीन की एक डोज डेढ़ सौ रुपये में उपलब्ध कराएगी। कंपनी की ओर से वैक्सीन की कीमतों की घोषणा की गई है। इससे पहले भारत की दूसरी वैक्सीन निर्माता सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने अपने वैक्सीन कोविशील्ड के दामों की घोषणा की। बता दें, कोविशील्ड की एक डोज प्राइवेट हॉस्पिटलों को छः सौ रुपये में मिलेगी, जबकि वैक्सीन की एक खुराक राज्य सरकारों को चार सौ रुपये में मिलेगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 25 अप्रैल को बादल रहेंगे। इस दौरान बिजली चमक सकती है। आगामी 26 अप्रैल से फिर मौसम करवट लेगा। इस दौरान आसमान साफ रहेगा। 29 अप्रैल को दोबारा मौसम में बदलाव की भविष्यवाणी की गई है। बता दें, पिछले 24 घंटे में शहर का अधिकतम तापमान 36.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं न्यूनतम तापमान सामान्य से एक डिग्री नीचे रहा। यह आंकड़ा 20.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। झारखंड में बढ़ सकता है लॉकडाउन। झारखंड में बेतहाशा बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण की रफ्तार थम नहीं रही है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कोरोना संक्रमण पर नियंत्रण के लिए 22 अप्रैल सुबह छह बजे से 29 अप्रैल सुबह छह बजे तक झारखंड में एक हफ्ते का लॉकडाउन लगाया था, लेकिन संक्रमित मरीजों की संख्या में कमी आती नहीं दिख रही। कोरोना का चेन तोड़ने के लिए किए गए कड़े फैसले का सड़कों पर तो असर दिख रहा है, लेकिन अस्पतालों में कोरोना के बढ़ते मामलों को देख एक बार फिर से झारखंड में लॉकडाउन बढ़ने के असर नजर आ रहे हैं। संभव है कि कोरोना वायरस महामारी की रोकथाम और सुरक्षा एहतियात के लिए राज्य में कुछ और दिनों या कम से कम एक हफ्ते के लिए लॉकडाउन लगाया जाए। झारखंड में मई से शुरू होगा didi kichen और मुख्यमंत्री किचन। झारखंड में didi kichen और मुख्यमंत्री किचन मई में शुरू हो जाएगा। इसके जरिए राज्य के लोगों को पका पकाया भोजन निःशुल्क दिया जाएगा। खाद्य आपूर्ति विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। जिन लोगों के पास राशन कार्ड नहीं है उन्हें भी राशन के रूप में पाँच किलो चावल दिए जाने की तैयारी है। बता दें, कोरोना संक्रमण की वजह से पिछले वर्ष didi kichen, मुख्यमंत्री किचन समेत थानों में निःशुल्क पका भोजन लोगों को उपलब्ध कराया गया था। इस वर्ष भी उसी तर्ज पर भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। वर्तमान में स्थिति सामान्य है। जो लोग बस ट्रेन से आ रहे हैं वे आसानी से घर पहुंच पा रहे हैं। पहली से आठवीं के बच्चों को मिड डे मील का मिलेगा चावल। राज्य में पहली से आठवीं में नामांकित सभी छात्र छात्राओं को कोरोना संक्रमण के दौरान का मिड डे मील का चावल, अंडा और कुकिंग कास्ट की राशि उपलब्ध कराई जाएगी। चावल का भुगतान जहां घर घर जाकर किया जाएगा, वहीं अंडा और कुकिंग कास्ट की राशि का खाद्य सामग्री खरीद कर भी उन्हें उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें, पिछले वर्ष गर्मी की छुट्टी के दौरान का मिड डे मील का चावल भी बच्चों को उपलब्ध कराया गया था। इस वर्ष भी संक्रमण की गति को देखते हुए उम्मीद है कि बच्चों को गर्मी की छुट्टी का भी अनाज मिलेगा।
बीस दिनों में पच्चीस सौ से दस हजार बढ़ाई गई ऑक्सीजन बेड की संख्या। Hemant Soren. झारखंड में कोविड के इलाज की केंद्रीकृत व्यवस्था शनिवार से शुरू हो गई। इसके लिए मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अपने आवासीय परिसर से रांची एवं पूर्वी सिंहभूम जिले में कोविड सर्किट का ऑनलाइन शुभारंभ किया। बता दें, इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि कोरोना महामारी में ऑक्सीजन युक्त बेड की सबसे अधिक जरूरत महसूस की जा रही है। सरकार द्वारा राज्य में पिछले 20 दिनों में ऑक्सीजन बेड की संख्या 2500 से बढ़ाकर दस हजार की गई। ऑक्सीजन बेड सभी जिलों में बढ़ाए जा रहे हैं। राशन उठाव के लिए अंगूठा लगाने की आवश्यकता नहीं। मुख्यमंत्री Hemant Soren की सरकार ने जन वितरण प्रणाली की सार्वजनिक दुकानों से राशन लेने वालों को बड़ी राहत दी है। कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए सरकार ने अब ई पास मशीनों में अंगूठा लगाने या आंख की पुतली की स्कैनिंग कराने से छूट आम लोगों को दी है। इसके बदले नई व्यवस्था में अब ओटीपी वन टाइम पासवर्ड के जरिए उपभोक्ता खाद्यान्न प्राप्त कर सकते हैं। सरकार के अपर सचिव शंतनु कुमार अग्रहरी ने यह आदेश जारी किया है। झारखंड में सेना ने संभाली कमान, अब मिलिट्री हॉस्पिटल में मरीजों का इलाज। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शनिवार को अपने आवासीय कार्यालय में सैन्य अधिकारियों के साथ बैठक की। विचार विमर्श के क्रम में सैन्य अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को अवगत कराया कि कोरोना संक्रमित मरीजों के बेहतर इलाज के लिए मिलिट्री हॉस्पिटल नामकुम में 50 कोविड बेड की तैयारी कर ली गई है। सेना के अधिकारियों ने मुख्यमंत्री के समक्ष कहा कि मिलिट्री हॉस्पिटल नामकुम में आगामी मंगलवार से कोरोना संक्रमित मरीजों का उपचार प्रारंभ हो जाएगा। बोकारो जिले के बुड्डू पंचायत को मिला बाल हितैषी ग्राम पंचायत अवार्ड। पंचायती राज मंत्रालय भारत सरकार की ओर से हर वर्ष ग्राम पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार की घोषणा की जाती है। बता दें, इस घोषणा में दूसरी बार झारखंड राज्य के एकमात्र बोकारो जिले के बुड्डू पंचायत को बाल हितैषी ग्राम पंचायत अवार्ड 2021 के रूप में चयनित किया गया है। झारखंड में इक्यावन सौ बावन नए केस मिले हैं। झारखंड में 110 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या अठारह सौ अठासी है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतालीस हजार पाँच सौ बानवे है। भारत में तीन लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ इकतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख बानवे हज़ार तीन सौ नौ है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या छब्बीस लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ इक्यावन है। भारत में दो लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ बानवे मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में अट्ठाईस सौ पैंसठ मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में मिले इक्यावन सौ बावन नए संक्रमित इस प्रकार हैं। बोकारो 305, चतरा इकसठ, देवघर बानवे, धनबाद एक सौ चौहत्तर, dumka एक सौ छः, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ सत्तर, गढ़वा एक सौ चालीस, गिरिडीह एक सौ नौ, गोड्डा एक सौ सैंतीस, गुमला एक सौ साठ, हजारीबाग एक सौ नब्बे, जामताड़ा बहत्तर, खूंटी एक सौ सोलह, कोडरमा दो सौ बारह, लातेहार दो सौ पंद्रह, लोहरदगा छियानवे, पाकुड़ नौ, पलामू एक सौ अड़सठ, रामगढ़ दो सौ बासठ, रांची सोलह सौ नौ, साहिबगंज बावन, सरायकेला तिरासी, सिमडेगा बानवे, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ इक्कीस मरीज मिले हैं। झारखंड में 110 मरीज की मौत हुई है, जो रांची से 60, पूर्वी सिंहभूम सोलह, रामगढ़ आठ, धनबाद सात, हजारीबाग चार, गुमला पलामू से तीन तीन, बोकारो और देवघर से दो दो, पश्चिमी सिंहभूम, लोहरदगा, खूंटी, जामताड़ा, गढ़वा में एक एक मरीज की मौत हुई है। झारखंड में स्वस्थ हुए अट्ठाईस सौ पैंसठ मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो दो सौ इक्यावन, चतरा बाईस, देवघर एक सौ उनतीस, धनबाद एक सौ अठारह, दुमका चौबीस, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ अड़सठ, गिरिडीह सत्तर, गढ़वा चौवन, गोड्डा चालीस, गुमला छियासठ, हजारीबाग एक सौ पचास, जामताड़ा पाँच, खूंटी एक सौ पचास, कोडरमा एक सौ उनतीस, लातेहार एक, लोहरदगा तैंतालीस, पाकुड़ पंद्रह, पलामू चौवन, रामगढ़ एक सौ इक्कीस, रांची आठ सौ चौबीस, साहिबगंज इकतालीस, सरायकेला छियालीस, सिमडेगा तीस, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ चौदह मरीज स्वस्थ हुए हैं। सीएम हेमंत ने कोविड सर्किट का किया ऑनलाइन उद्घाटन। झारखंड में कोरोना के खिलाफ जंग को लेकर राज्य की Hemant Soren सरकार ने एक और बड़ा कदम उठाया है। बता दें, कोरोना मरीजों को अब कोविड सर्किट के माध्यम से ये सुविधा दी जाएगी। इसी क्रम में मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शनिवार को रांची और जमशेदपुर कोविड सर्किट का ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस मौके पर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह सहित अन्य अधिकारी मौजूद थे। झारखंड में डायन बिसाही हत्या की रोकथाम के लिए पुलिस व सीआईडी चलाएगी संयुक्त अभियान। राज्य में डायन बिसाही के नाम पर हो रही हत्या की रोकथाम के लिए पुलिस मुख्यालय ने हाई कोर्ट के निर्देश पर चौदह बिंदुओं पर योजना तैयार की है। इन घटनाओं को रोकने के लिए पुलिस, सीआईडी और स्पेशल ब्रांच की ओर से संयुक्त रूप से काम किया जाएगा। बता दें, स्पेशल ब्रांच का काम सूचना एकत्र कर पुलिस को देना होगा। वहीं सभी जिला के एसपी समेत सीआईडी के डीआईजी को नोडल अफसर बनाया गया है। राष्ट्रीय सरना धर्म के अगुआ वीरेंद्र भगत का अंतिम संस्कार। राष्ट्रीय सरना धर्म के अगुआ सह राजीव पड़हा सरना प्रार्थना सभा के संस्थापक वीरेंद्र भगत का शनिवार को अंतिम संस्कार कर दिया गया। उनका शव अंतिम दर्शन के लिए रातू मलमांडू स्थित आवास पर रखा गया था। जमाखोरों व कालाबाजारी पर सख्त कार्रवाई करे सरकार, व्यापार मंडल। फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया व्यापार मंडल मीडिया सेल के प्रदेश चेयरमैन संजय सर्राफा ने झारखंड में कोरोना संक्रमण की भयावह स्थिति को देखते हुए झारखंड सरकार द्वारा लागू स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह की पहल की सराहना की है। मुख्यमंत्री को ट्वीट कर मांग किया है कि दूसरे चरण में कोरोना वायरस महामारी वायरस काफ़ी तेजी से लोगों को अपनी चपेट में ले रहा है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए रांची सहित झारखंड के सभी अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड, वेंटिलेटर एवं दवाइयों की अतिशीघ्र समुचित व्यवस्था की जाए। उन्होंने कहा कि झारखंड में दवा, PPE kit, oxygen, oximeter, sanitiser, अस्पतालों का बेहिसाब बिल एवं राशन का सामान सभी में कालाबाजारी और मुनाफाखोरी चरम पर है।
पुलिस कर्मियों को खास निर्देश, पान, गुटखा व खैनी खाकर जहां तहां न थूके। राज्य के पुलिस कर्मियों को कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए पुलिस के वरीय अधिकारी लगातार चिंतित हैं। इसके लिए अलग अलग दिशा निर्देश जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में पुलिस मुख्यालय की ओर से एक आदेश जारी किया गया है। इसमें पुलिस कर्मियों को गुटखा, खैनी, पान, सिगरेट का प्रयोग करना एवं इधर उधर थूकना अपराध बताया गया है। ऐसा किए जाने पर पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की जाएगी। अदालत जाने वाले वकीलों पर कार्रवाई करेगी बार काउंसिल। झारखंड राज्य बार काउंसिल की रोक के बावजूद कई वकीलों ने अदालती कार्य किया है। विभिन्न जिलों से इसकी शिकायत बार काउंसिल को मिली है। अब बार काउंसिल ने सभी जिलों के बार संघों से वैसे वकीलों की सूची मांगी है जिन्होंने रोक के बावजूद अदालती कार्य किया है। ऐसे वकीलों की सूची मिलने के बाद बार काउंसिल नियमों के अनुसार कार्रवाई करेगा। बगैर जांच के बंगाल से आने वालों को झारखंड में प्रवेश नहीं। पाकुड़ के महेशपुर सर्किल के वरीय प्रभारी सह मुख्यालय डीएसपी बैद्यनाथ प्रसाद ने स्पष्ट कहा है कि बगैर कोरोना जांच कराए पश्चिम बंगाल से आने वालों को झारखंड में प्रवेश करने न दें। उन्होंने यह निर्देश शनिवार को पश्चिम बंगाल की सीमा पर अवस्थित पाकुड़िया के राधानगर चेक नाका पर तैनात दंडाधिकारी व मेडिकल टीम को दिया है। ऑक्सीजन सिलेंडर की निर्बाध आपूर्ति के लिए देवघर डीसी ने कोषांग का गठन किया। देवघर डीसी ने बताया कि कोरोना संक्रमण के संभाव्य प्रसार को रोकने के साथ साथ बचाव एवं सतर्कता उपयोग को प्रभावी बनाने के लिए नियंत्रण कक्ष सहित अन्य कोषांगों का गठन किया गया है। कोषांग के अतिरिक्त जिले में कोविड नाइन्टीन अस्पताल के मरीजों की सुविधा के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर की निर्बाध आपूर्ति तथा सतत पर्यवेक्षण के लिए टीम का गठन किया गया है। संक्रमित व्यक्तियों को नहीं होगी समस्याएं, पलामू आयुक्त। कोविड नाइन्टीन संक्रमण के नियंत्रण के लिए पलामू प्रमंडल के पलामू, लातेहार व गढ़वा जिले के स्थानीय जिला प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग तत्पर है। यह बातें शनिवार को प्रमंडलीय आयुक्त जटाशंकर चौधरी ने कही। उन्होंने कहा कि संबंधित अधिकारियों से बात की है, आम लोगों को कोई समस्याएं नहीं आने दी जाएगी। कोविड नाइन्टीन के संक्रमित व्यक्तियों को इलाज के लिए बेड व अन्य कोई समस्याएं नहीं हो, इसके लिए प्रमंडल क्षेत्र के तीनों जिलों में जिला स्तरीय हॉस्पिटल बेड मैनेजमेंट कमेटी बनाए गए हैं। निजी अस्पतालों के संचालकों की मनमानी चिंता का विषय, रामेश्वर उरांव। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने शनिवार को बरियातू स्थित अपने आवास में पार्टी के सभी जिला अध्यक्षों, जोनल कोऑर्डिनेटर, कार्यकारी अध्यक्षों के साथ वर्चुअल बैठक की। इस दौरान विभिन्न जिला अध्यक्षों और पार्टी नेताओं की ओर से प्रदेश अध्यक्ष से यह शिकायत की गई कि आपदा की इस घड़ी में निजी अस्पतालों द्वारा मनमानी की जा रही है।
मेडिकल किट में ऑक्सीमीटर नहीं। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren के आदेश पर अधिसंख्य जिलों में होम आइसोलेशन में रहने वाले कोरोना मरीजों को मेडिकल किट मिलना शुरू हो गया है। इसमें स्वास्थ्य विभाग द्वारा सुझाए गए आवश्यक दवा के अलावा सैनिटाइजर, मास्क आदि तो हैं, लेकिन मेडिकल किट के साथ अभी ऑक्सीमीटर नहीं दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने मेडिकल किट के साथ ऑक्सीमीटर देने की भी घोषणा की थी। गाँव, प्रखंड और जिलों में बनाए क्वारंटीन सेंटर, संजय सेठ। रांची के सांसद संजय सेठ ने मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखकर गाँव, प्रखंड और जिला मुख्यालयों में अविलंब क्वारंटीन सेंटर बनाने की मांग की है। उन्होंने लिखा है कि बड़ी संख्या में प्रवासी दूसरे प्रदेशों से झारखंड आ रहे हैं, इनकी जांच और क्वारंटीन करने की कोई व्यवस्था नहीं है। इस कारण गाँवों में कोरोना तेजी से फैल रहा है। कंट्रोल रूम ने बहत्तर घंटे में 2000 से अधिक को पहुंचाई मदद। कोरोना वायरस महामारी को लेकर रामगढ़ जिले में स्थापित कंट्रोल रूम ने पिछले बहत्तर घंटे में 2000 से अधिक लोगों को मदद पहुंचाई है। यह बात शनिवार को कंट्रोल रूम के नोडल पदाधिकारी सह जिला अवर निबंधक सुभाष गुप्ता ने बताई। उन्होंने बताया कि कंट्रोल रूम से कोई भी व्यक्ति कोरोना से संबंधित जुड़ी किसी भी जानकारी को प्राप्त कर सकता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें लॉकडाउन पर अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। Thank you.